हेलो एवरीवन, I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और उतने ही बेहतर तरीकों से आप सभी लोगों की पढ़ाई चल रही होगी। तो आज की इस वीडियो में हम लोग जो देखने वाले पूरा का पूरा क्लास 11th agriculture के बारे में, क्योंकि कुछ बच्चों को इसके बारे में जानना था, हम कुछ रीजंस की वजह से इसको नहीं बता पा रहे थे। बट आपको मैं, अगर आप क्लास 11 से, अगर आप डायरेक्टली क्लास 11 से क्या करने वाले, एग्रीकल्चर जो है लेने वाले हो, कृषि लेकर के पढ़ने वाले, क्योंकि अगर आप नाइन्थ या टेंथ में पढ़े होंगे then आपको पता होगा कि किस तरीका से क्या क्या टॉपिक करना होता है। बट अगर आप लोग डायरेक्टली क्लास 11 से आप कृषि पढ़ना चाह रहे हो, एग्रीकल्चर लेकर के पढ़ाई करना चाहते हैं आगे, तो ये जानना पड़ेगा कि आपको इस क्लास में एक्चुअल में क्या-क्या पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, तो हम तीन सब्जेक्ट, तीन सब्जेक्ट देखेंगे। मेन जो सब्जेक्ट होता है उसके साथ आपको हिंदी और इंग्लिश मिलेगा ही मिलेगा। तो 410 में देखेंगे, उसी तरीका से 420 कोड नंबर वाले को देखेंगे, 420 कोड नंबर हो जाएगा। फिर 430 कोड नंबर जो है आपका, उन तीनों सब्जेक्ट मेन सब्जेक्ट है उसको हम डिटेल देखने वाले, मार्किंग सिस्टम क्या होने वाला है और किस तरीका से इसमें आपको क्या-क्या पढ़ना पड़ेगा। तो सबसे पहला सब्जेक्ट कृषि विज्ञान के तत्व एवं गणित, इसको आप क्या नाम से जान सकते हो, कृषि विज्ञान एवं गणित, इस नाम से जान सकते हो। ठीक है, कृषि विज्ञान एवं गणित, तो क्योंकि इसमें कृषि का विज्ञान, विज्ञान भी पढ़ोगे और कृषि से रिलेटेड आपको गणित भी पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, इसका मार्किंग सिस्टम देख लेते हैं भाई। देखो एक सबसे बड़ी अच्छी बात है, इसमें सिर्फ 5 यूनिट पढ़ना पड़ेगा। ये पांचों यूनिट पढ़ना है, बहुत आसान आसान है। देखो सबसे पहले भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, गणित, वनस्पति विज्ञान और सूक्ष्म जीव विज्ञान, जंतु विज्ञान एवं सूक्ष्म जंतु विज्ञान। तो इस तरीके से देखना पड़ेगा। तो 15 15 15 20 और 10 मार्किंग इस तरीके से रहेगा। टोटल 75 मार्क्स का आपका एग्जाम होगा और फिर आपका बाकी जो है प्रैक्टिकल में हो जाएगा। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, 75 मार्क्स का एग्जाम होगा और ये भाई 25 मार्क्स का आपका क्या हो जाएगा, प्रैक्टिकल हो जाएगा। तो 5 यूनिट पढ़ना है, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और गणित, ये तीनों चीज पढ़ना है। तो किस टॉप, कौन कौन सा टॉपिक रहेगा उस टॉपिक को भी तो आपको जानना पड़ेगा, क्योंकि 11th आप फर्स्ट टाइम ले रहे हो, ऐसा सब्जेक्ट फर्स्ट टाइम पढ़ोगे तो आपको डिटेल जो है जानना पड़ेगा। ठीक है, तो देखो यहाँ पर बच्चों की सैद्धांतिक वस्तु में, विषय वस्तु में सबसे पहला इकाई जो है हमारा कृषि भौतिक विज्ञान। तो भौतिक विज्ञान में भी इसका पार्ट अलग-अलग हो सकता है, जैसे कृषि मौसम, भौतिकी मतलब मौसम के बारे में पढ़ेंगे तो वायुमंडल का संघनन, मौसम के तत्व, मौसम और जलवायु में अंतर, संघनन के स्वरूप, मौसम वैधशाला में प्रयुक्त। तो मौसम से रिलेटेड चीजें आपको कृषि में पढ़ना पड़ेगा। पदार्थों के गुण, अब कौन सा पदार्थ किस तरीका से होते हैं तो उस पदार्थों के गुण के बारे में पढ़ोगे, जैसे कि आर्किमिडीज का सिद्धांत, प्लवन का नियम, घनत्व, आपेक्षिक घनत्व, है ना, इस तरीके से वायुमंडलीय दाब, पृष्ठ तनाव, श्यानता, इस तरीके से इस पर आंकिक क्वेश्चंस बोला गया है। देखो आंकिक प्रश्न मतलब न्यूमेरिकल जो गणितीय प्रश्न होता है उसको, और वैसे भी फिजिक्स में तो होता है।
फिर घर्षण एवं गुरुत्वाकर्षण, तो देखो विज्ञान से कृषि से रिलेटेड बच्चों आप लोगों को घर्षण की परिभाषा, कितने प्रकार के घर्षण होते हैं, घर्षण के नियम, कृषि यंत्रों के बारे में देखना पड़ेगा, फिर घर्षण की उपयोगिता, तो इस तरीके से पूरे डिटेल आपको पढ़ना पड़ेगा। फिर उसी इकाई एक में अगला पाठ आपका हो जाएगा कौन सा, साधारण यंत्र। साधारण यंत्र में मतलब आपको उत्तोलक के बारे में पढ़ना है, मशीन के बारे में, है ना, घिरनी एक मशीन होता है, चक्र एवं धुरी एक मशीन होता है, इसकी रचना एवं कार्य किस प्रकार कार्य करता है, इन चीज़ों के बारे में अगर आप लोग कृषि लेकर के, एग्रीकल्चर लेकर के पढ़ाई करते हो तो पढ़ना होगा। फिर उसी तरीका से ऊष्मा एवं ऊर्जा क्या होती है, जैसे ताप मापक एवं मापन की प्रणालियाँ, गैर पारंपरिक ऊर्जा परिभाषा, इन सब चीज़ को आपको देखना पड़ेगा। क्लियर? ये यूनिट नंबर वन कंप्लीट होता है। रसायन में देख लेते हैं कि क्या क्या टॉपिक आखिर एक्चुअल में हमें करना पड़ेगा इस रसायन में, ठीक है। तो रसायन की अगर बात करें तो इसमें आ, हम्म, जैसे आयनिक सिद्धांत देखना पड़ेगा कि इस तरीके से आर्नियस का आयनिक सिद्धांत, उसके गुण एवं दोष को देखोगे, कोलाइड रसायन, मृदा मिट्टी के बारे में पूरा देखोगे कि किस प्रकार की मिट्टी, उसमें किस प्रकार की उर्वरक डाली जाती है तो वो उसमें क्या प्रभाव पड़ता है, पूरी चीज़ें देखोगे। ये रसायन से रिलेटेड आपकी जितना भी केमिकल दवाई वगैरह डाला जाता है उन चीज़ों के बारे में इसमें पढ़ेंगे, ठीक है। फिर गणित, अब भाई गणित तो जरूरत पड़ेगा ही ना, क्योंकि हमें वहां पर कहीं ना कहीं हम जो कृषि करते हैं तो फायदे के लिए करते हैं, तो फायदा मतलब पैसा, पैसा मतलब आपको गणित, ठीक है। कृषि गणित, तो गणितीय श्रेणी, तो यहाँ पर देखो गणितीय श्रेणी में आपको समानांतर गुणोत्तर एवं हरात्मक श्रेणी के बारे में पढ़ना पड़ेगा, जो आप क्लास टेंथ में चैप्टर नंबर फोर में पढ़े थे ना, उसको पढ़ना पड़ेगा आप लोगों को, ठीक है। तो बस ध्यान से देखते चले, करते चले, ठीक। आ, फिर त्रिकोणमिति को करना पड़ेगा, क्योंकि कितने एंगल क्या इस तरीके से, तो त्रिकोणमिति पढ़ना पड़ेगा, है ना। फिर द्विपद प्रमेय व लघुगणक, कंप्यूटर की बेसिक जानकारी इस तरीके से। फिर आप लोगों को आ, कृषि वनस्पति विज्ञान में कोशिका के बारे में पढ़ना है, अनुवांशिकी के बारे में पढ़ना है, पादप वर्गीकरण एवं कुलों का वर्णन में पढ़ना है, ठीक है। ये अनुवांशिकी आपने चैप्टर नंबर फिफ्टीन में देखे थे क्लास टेंथ के, है ना। साइंस में, विज्ञान में कोशिका आप नाइन्थ क्लास के सोलह चैप्टर में पढ़े थे। पादप वर्गीकरण एवं कुलों का वर्णन इस तरीका से, बीज का संरचना एवं अनुकूलन ये देखेंगे। फिर पादप अंगों का रूपांतरण, पादप वर्गीकी, है ना। फिर यूनिट नंबर फाइव यहाँ से स्टार्ट होता है, तो कृषि जंतु विज्ञान एवं सूक्ष्म जीव विज्ञान, इनके बारे में आपको देखना रहेगा। तो ये आपका कंप्लीट होता है सिलेबस नंबर वन, जिसको हम लोग कृषि विज्ञान एवं गणित के नाम से जानते हैं, उस वाले सब्जेक्ट का। फिर हमारा नेक्स्ट सब्जेक्ट हो जाता है कोड नंबर जिसका 420 है, कृषि सॉरी फसल उत्पादन एवं उद्यान शास्त्र, फसल उत्पादन वाला। तो अब यहाँ पर देखो आपका I think सात से आठ यूनिट है, इसमें देखो दस यूनिट है, दस यूनिट है। हर एक यूनिट में नंबर सिस्टम बटा हुआ है कि कौन से कितना आएगा करके। इसमें इसमें मैथमेटिकल टर्म्स नहीं होने वाला है हमारा, उसी में थोड़ा बहुत गणित की वजह से और फिजिक्स की वजह से मैथमेटिकल उसमें यूज होगा। ये पूरा हमारा थ्योरी आ जाएगा। तो देखो थ्योरी में इस तरीके से पढ़ना है आपको, सिंपल से मैं बता दूं, जैसे कि सबसे पहला आपका आ, क्या देखना है, कृषि कृषि विज्ञान का प्रारंभिक अध्ययन को देखोगे, ठीक है, कृषि विज्ञान का प्रारंभिक अध्ययन। फिर कृषि की परिभाषा देखना है, कृषि की प्रणालियाँ कि कितने प्रकार से खेती किया जाता है, सामूहिक खेती, सहकारी खेती, तो ये पूंजीवादी खेती, तो ये खेती का प्रकार, इन सभी के प्रकार को पढ़ना पड़ेगा। फिर आपके चैप्टर टू की बात करें तो मृदा के भौतिक गुण एवं पोषक तत्वों में पूरा का पूरा ये डिटेल देखोगे आप लोग कि उसमें किस तरीके से करना है। फिर खाद्य तथा उर्वरक के बारे में, जैविक खाद, रासायनिक खाद, इन सब चीज़ के बारे में जो है ना, गोबर खाद, कंपोस्ट खाद जो होती है उनके बारे में आप लोगों को डिटेल देखना होगा। क्लियर। फिर आगे अगर हम लोग बात करें किसके बारे में, अगला चैप्टर हमारा कौन सा हो जाएगा, फोर जो है भू क्षरण एवं भू संरक्षण, भूमि की जो संरक्षण किस तरीके से किया जा सकता है, उसकी विधि क्या क्या होती है उसको पढ़ोगे। फिर भू परिष्करण, भू परिष्करण के यंत्र एवं बीज तथा बुआई के बारे में देखोगे, सिंचाई के हेतु जल प्रबंधन के बारे में देखोगे, फसलों का वर्गीकरण की फसल किस किस प्रकार की होती है, है ना, उसके बारे में देखोगे, जैसे अपने सोशल साइंस में पढ़े थे सामाजिक विज्ञान में। फिर उद्यान विज्ञान का सामान्य अध्ययन एवं फलोद्यान प्रबंधन के बारे में पढ़ना है इसमें पूरा। और देखो यहाँ से अब कहीं ना कहीं पढ़ते जाओगे तो मज़ेदार है भाई, कहा जाए तो हर एक सब्जेक्ट में एक नया चीज़ हमें सीखने को मिलता है। डेफिनेटली है कि इस सब्जेक्ट में भी आपको वो चीज़ें मिलेगा, ठीक है। तो बस ध्यान से करते चलेंगे। तो इतना चीज़ें पढ़ना है आपको, पूरा बारीकी से जितना दिखाया हूँ, आप चाहो तो नोट कर सकते हो, या आप लोग इसका पीडीएफ जो है टेलीग्राम में मैं इसको शेयर कर दूंगा, वहां से डाउनलोड कर पाओगे तीनों सब्जेक्ट का, ठीक है। तो थर्ड सब्जेक्ट हमारा 430 जिसको है उसको देख लेते हैं। इसमें भी अगर बात करें तो ये भी अच्छी बात है, अभी सिर्फ पांच और सबसे इजी और मज़ा जो है आपको इसी सब्जेक्ट में आने वाला है इसमें, क्योंकि आपको पशुपालन के बारे में पूरा पढ़ना है, दुग्ध प्रौद्योगिकी मतलब दूध, दूध वाला जो है दो पार्ट है इसका, मत्स्य पालन, कुक्कुट पालन और आ, हाँ ये पांच, ये पांचों को पढ़ लो भैया, आपका 75। तो कहीं ना कहीं एकदम मज़ेदार सब्जेक्ट है। आप एक सब्जेक्ट तो आपको थोड़ा सा टफ रहेगा मैथमेटिकल वाले में, बट उसमें भी मजा आएगा आपको, क्योंकि इजी मैथमेटिकल टर्म्स वहां पर भी आपको देखने को मिलेगा। तो पशुपालन की बात करें यूनिट नंबर वन में, तो पशुपालन में आपको क्या क्या देखना है उन चीज़ों को डिस्कस कर लेते हैं हम लोग। तो पशुपालन में भी ये ये चीज़ें आपको देखना पड़ेगा, मैं भी आपको चैप्टर दिया होगा, मुझे एग्जैक्ट इसके बारे में नहीं पता, ठीक है, बट ये याद रखो कि आपको प्रारंभिक अध्ययन पशुपालन का परिचय, कृषि उद्योग, भारतीय अर्थव्यवस्था में पशुपालन का योगदान, इस तरीका से, फिर गाय, भैंस, भेड़, बकरी, इस सब चीज़ के बारे में पढ़ना है आपको। तो पूरा का पूरा देखो, पशु प्रजनन कैसे करते, पशु का रिकी, कृत्रिम गर्भाधान कैसे किया जा सकता है, है ना, पशुओं का उन्नत नस्लें, पशुओं की जांच, पशु प्रबंधन, इस तरीका से पूरी चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। फिर दुग्ध में आपको क्या करना पड़ेगा, दूध उत्पादन जो होता है, दूध उत्पादन की इतिहास, वर्तमान स्थिति एवं विकास की संभावना किस तरीका से है, डेयरी विकास के बारे में आपको देखना पड़ेगा। फिर श्वेत क्रांति नाम से आई थी, है ना, तो श्वेत क्रांति क्या होती है, उसके प्रमुख चरण, प्राप्त लक्ष्य क्या है, उन चीज़ों को देखना है। तो पूरी तरीका से आपको इन चीज़ों को पढ़ना है और यही आपके चैप्टर्स नेम होंगे, दुग्ध सहकारिता, दूध उत्पादन, दूध संसाधन, इसको देखना है पूरी तरीके से। फिर दुग्ध प्रौद्योगिकी, इसके बारे में बात करें तो यहाँ पर हमारा अगला यूनिट जो स्टार्ट हो जाता है, तो जहाँ से आपको दुग्ध पदार्थ के बारे से उसमें क्या-क्या बनती है इस तरीके से उसके पूरे को देखना है। फिर दुग्ध विपणन, इसको किस तरीके से व्यापार में लागू किया जा सकता है उसके बारे में। फिर कृत्रिम दूध किस तरीके से बनाया जाता है, मत्स्य पालन आ जाएगा फिर, और फिर कुक्कुट पालन आ जाएगा। कुक्कुट पालन में आपका मुर्गी पालन, बटेर पालन, इस तरीके से ये चीज़ें आ जाएगा। फिर मछली पालन वाला तो आप जानते हो, मत्स्य मतलब मछली है ना, तो वो किस प्रकार उसके संरक्षण किया जाता है, किस प्रकार उनको आहार प्रदान किया जाता है मछलियों को, उसी के बारे में पढ़ना है। इसमें मुर्गी पालन और जो बटेर पालन होती है इनके बारे में आपको इस कृषि विज्ञान में पढ़ना होगा। तो मेरे हिसाब से तो बहुत मज़ेदार सब्जेक्ट है। अगर आपके आसपास स्कूल अवेलेबल है तो ले लो भाई, क्योंकि बाकी सब जगह तो भीड़ बहुत है, इसमें भी भीड़ रहेगी, मैं नहीं बोलता कि नहीं रहेगी, बट कहीं ना कहीं ये आपको बहुत बेनिफिट होगा। इससे आपको एक नॉलेज मिलेगा कि किस तरीका से आप अगर कृषि से जुड़े हुए हो, आपके परिवार कृषि से जुड़े हो, तो डेफिनेटली आप एग्रीकल्चर लेकर के पढ़ाई कर सकते हो। ठीक है, तो आई होप ये पूरी वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। तो और कौन सी टॉपिक पर आप लोग को वीडियो चाहिए, किस प्रकार की वीडियो चाहिए, कमेंट करके जरूर बताएंगे। ठीक है, तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।